Welcome to my YouTube channel. और आज ये मेरा फ़र्स्ट Vlog है। काफ़ी टाइम से प्लान कर रहा था व्लॉगिंग स्टार्ट करने के लिए। बाकी मैंने व्लॉगिंग स्टार्ट इसलिए की क्योंकि मेरा इंटरेस्ट था और दूसरा रीज़न मैं आपको कुछ टाइम बाद अपने किसी और Vlog में बताऊंगा। बाकी मैंने Pakistan टूरिज़्म पर काम किया, मुझे अपने Pakistan के हर शहर हर गली से मोहब्बत है और हमेशा से कोशिश होती है कि Pakistan की एक पॉजिटिव इमेज दुनिया को दिखाऊं। और मेरा इंट्रोडक्शन मेरे शहर KARACHI का इंट्रोडक्शन है, जिसके लिए मैंने एक वीडियो बनाई है। तो चलिए पहले आपको चल के वो वीडियो दिखाते हैं।
KARACHI जो करोड़ों दिलों में बसता है, उसी तरह यहाँ के लोग एक दूसरे के दिलों में बसते हैं। इसे घूमते फिरते मैं कभी नहीं थका, क्योंकि यहाँ की हर जगह हमारी एक पहचान रखती है। मेरी इस शहर से मोहब्बत यहाँ की ये इमारतें भी हैं जो माजी की तरफ ले जाती हैं। जो रफ्तार डॉक्यूमेंट्री फ़िल्मों में सूरज या ट्रैफिक की होती है, वो रफ्तार KARACHI की आम ज़िंदगी की है। इस शहर की हर सड़क एक पहचान रखती है, हर गली एक कल्चर रखती है। KARACHI की अहमियत सिर्फ वही जान सकते हैं जो इस शहर को छोड़ गए हैं। KARACHI ने कभी किसी को रोज़गार देने से मना नहीं किया और उर्दू, सिंधी, पंजाबी, बलोची, पठान सबको अपने दिल में जगह दी हुई है। हुकूमती तवज्जो ना मिलने के बावजूद इस शहर का मुकाबला Pakistan का कोई शहर नहीं कर सकता। बिरयानी हो या बंस रोड के बन कबाब, यहाँ के हर खाने हैं मुनफरिद। समुंदरी तूफ़ान से हर बार बच जाने वाला ये शहर कोई आम शहर नहीं, ये अपने लिए बस अच्छी नीयत और मोहब्बत मांगता है।
तो भाई सिंपल सी बात है, जिस शहर में आप पैदा हुए हों, जिस शहर को आपने हालात से लड़ते हुए देखा हो, अपने हक़ के लिए लड़ते हुए देखा हो, उस शहर से मोहब्बत कम नहीं होती बल्कि मज़ीद बढ़ जाती है। मुझे बहुत अफसोस होता है जब आप Pakistan के किसी और शहर जाते हैं और कोई KARACHI की बुराई करता है। मतलब करोड़ों की आबादी वाले शहर में कुछ बुरे लोगों की वजह से हम पूरे शहर को बुरा नहीं कह सकते। ये वो शहर है जब Pakistan का कोई भी शहर किसी मुसीबत में होता है तो सबसे पहले KARACHI हाज़िर होता है, क्योंकि KARACHI ने हमें मोहब्बत करना सिखाई है, एक दूसरे का साथ देना सिखाया है। तो फिर भी शहरों की बात कर रहा हूँ, आजकल तो इंसान भी दूसरे इंसान की बुराई याद रखता है और अच्छाइयाँ नज़रअंदाज कर देता है। तो आज मेरा फ़र्स्ट Vlog था, एक छोटा सा इंट्रोडक्शन था मेरा मेरे शहर का। हो सकता है काफ़ी मिस्टेक्स भी हों, तो प्रैक्टिस मेक्स प्रोग्रेस। और मेरा वादा है मैं इसी तरह आपको Pakistan की पॉजिटिव इमेज दिखाता रहूँगा और इंशाल्लाह नेक्स्ट Vlog में आपसे मुलाकात होगी। खुदा हाफिज़।